आज हम part 7 काम का सम्मान के प्रशन उत्र करने जा रहे हैं पहले हम मौकिक प्रशन उत्र हम अपनी बुक में ही करेंगे तो सभी बच्चे पैंसिल लेकर बैठें और मेरे साथ उत्र लिखते जाएं पहला प्रशन है कौन सा पशु सवारी के काम आता है उत्तर है घोड़ा घोड़े के मुँँ में क्या डाला जाता है घोड़े के मुँँ में लगाम लगाम डाली जाती है घोड़े की इजित कब अधिक होती है जब वो शादियों में सचता है हम नहीं आ पड़ा था न जब वो शादी में शोबा बड़ाता है ठीक है तो हम लिखेंगे शादियों में तो ये हो गए हमारे मौखिक प्रशन उत्तर पहला प्रशन है कौन सा पशु सवारी के काम आता है घोड़ा गोड़े के उमू में क्या डाला जाता है लगाम गोड़े की इज़त का बदिक होती है शादियों में अब आप सभी बच्चे अपनी हिंदी की फेयर नोटबुक निकालें हम प्रशन उत्तर लिखेंगे पहला प्रशन लिखें सभी बच्चे अपनी नोटबुक में से डेड डालें हेडिंग डालें प्रशन उत्तर प्रशन उत्तर ठीक है पहला प्रशन लिखें गाएं को गया मैया क्यों कहते है उत्तर है हमने बुक में ही पढ़ा है कहानी में यहां पर हम लिखेंगे गाएं को गया मैया इसलिए कहते हैं क्योंकि गाएं ही करती है ठीक है अब आते हैं प्रशन दो पर सभी बच्चे प्रशन दो लिखें प्रशन दो है नकेल किसके और क्यूं डाली जाती है तो हमें पता है नकेल किसके डाली जाती है बैल के बैल कौन होता है गाएं का बच्चडा मतलब गाएं का बेबी बॉई नकेल बैल के डाली जाती है क्यूंकि उसे हल चलाना पढ़ता है एक तो ये रीजन हो गया एक हो गया दूसरा हो गया दूसरा हो गया दूसरा हो गया हो गया और लदी गाड़ी खीचनी पढ़ती है छीक है अब चलते हैं प्रशन तीन पर सभी बच्चे प्रशन तीन लिखें अपनी बुक में से प्रशन तीन है गाएं और घोड़ा दोनो पराधीन पराधीन क्यों है उत्तर है हमें सबको पता है वो पराधीन क्यों है क्योंकि वो मनुष्य क्योंकि उससे मनुष्य काम कराते हैं वो उनके गुलाम है ठीक है तो हम लिखेंगे गाएं और घोड़ा दोनो मनुष्य गाएं और घोड़ा दोनो मनुष्य के पराधीन है क्योंकि दोनो ही मनुष्य की की इच्छ के अनुसार काम करते हैं वो अपनी तो इच्छा के अनुसार काम कर ही नहीं सकते क्योंकि वो मनुष्य के लिए काम करते हैं गाएं और घोड़ा प्रशन चार पे चलते हैं प्रशन चार है पराधीन सपने हूं सुक नही का क्या भाव है तो ये लाइन हमने अपनी बुक में पड़ी है और इसका अर्थ मैंने आपको क्या बताय था कि पराधीन सपने हूं सुक नहीं का मतलब होता है जो लोग पराधीन होते हैं मतलब किसी के गुलाम होते हैं उनको कभी सुक की प्राप्ती या सुक का अनुभव नहीं हो सकता सपने में भी रियल लाइफ में तो हैं ही नहीं क्योंकि वो औरों के लिए काम करते हैं औरों के अंडर में काम करते हैं पर उन्हें सपने में भी सुक नहीं होता हम क्या लिखेंगे पराधीन सपने हूँ सुक नाही का भाव है डैश लगाएंगे और लिखेंगे पराधीन मतलब जो गुलाम है आप गुलाम ब्रैकेट में लिख सकते हैं पराधीन मनुष्य मनुष्य कौमा पशू और पक्षी चाहिए वो कोई भी हो पराधीन मतलब गुलाम मनुष्य भी हो सकता है पशू भी हो सकता है और पक्षी भी हो सकता है कोई भी हो सकता है तो पराधीन मनुष्य पशू और पक्षी को कभी सपने में भी सुख का अनुभव नहीं हो सकता जो लोग पराधीन है जाय वो मनुष्यज़ है पश्यू है ।य या पक्षी है, कोई भी है तो हमने क्या लिखाए इसका अर्थ, पराधीन मतलब गुलाम होता है झालन सब्सक्राद है, जो किसी के अंडर में काम करता है मनुष्य पशूर पक्ष्य को कभी सपने में भी सुक्का नुभव नहीं हो सकता तो इस पंग्ती का क्या आर्थ है यही है तो हमने आज अपने लिखित और मोखिक प्रष्ण उत्तर पूरे किये पहला प्रश्ण गाए को गया मैया क्यों कहते हैं क्योंकि गाएं ही दूद दे कर सबके बच्चों का पालन पोशन करती है नकेल किसके और क्यों डाली जाती है नकेल बैल के डाली जाती है क्योंकि उसे हल चलाना पड़ता है और लदी गाड़ी खीचनी पड़ती है तीसरा प्रशन गाएं और गोडे दोनों पराधीन क्यों हैं गाएं और गोडे दोनों मनुष्य के पराधीन हैं क्योंकि दोनों ही मनुष्य की इच्छा के अनुसार काम करते हैं अगला प्रशन पराधीन सपने हुँ सुक नाही का भाव है पराधीन मनुष्य पशु और पक्षी को कभी सपने में भी सुक का अनुभव नहीं हो सबता तो हमने सारे प्रशन उत्तर पूरे किये हैं आप सभी बच्चे अपना वर्क पूरा करें और मुझे साथ के साथ भेशते रहें यह वीडियो आपको यूट्यूब चैनल पर मिलेगी और आपको पीडियो अपना कार्य पूरा करते रहें और साथ के साथ मुझे भेशते रहें आज की कक्षा के लिए इतना ही धन्यवाद